आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. आइए जानते हैं aaj ka rashifal.
मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है रविवार यानी कि 4 August 2024 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2081 श्रावण मास कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि, जो कि दिन के तीन बजकर पचास मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र पुष्य रहेगा दिन के एक बजकर पचास मिनट तक, तदुपरांत अश्लेषा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज स्नान दान श्राद्ध की अमावस्या रहने वाली है। हरियाली अमावस्या भी आज रहने वाली है। मित्रों, अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है, एक एक मुहूर्तों में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के Dharma Shiksha पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल का वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों, आज के 12 राशि का राशिफल हम जानें, इससे पहले आइए एक नजर डालें आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि इसी पे पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज मंगल गुरु के साथ वृष राशि में, चंद्रमा सूर्य दोनों एक साथ कर्क राशि में, बुध शुक्र के साथ सिंह राशि में, केतु कन्या राशि में, शनि kumb राशि में, राहु मीन राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में आइए हम जानते हैं। बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा चौथे स्थान में आज विराजित हैं, जिसके फलस्वरूप मेष राशि वालों के लिए आज का दिन रुके हुए कार्य को फंसे हुए कार्य को बनाने वाला दिन है। जितने भी आपके रुके हुए, फंसे हुए, बिगड़े हुए कार्य हैं, उनको आज खत्म करने की कोशिश करें। आज उनको खत्म करने में आपको सफलता मिलेगी, मान सम्मान में भी वृद्धि होगी, पिता का सहयोग भी प्राप्त होगा। आपके कुंडली से आपके संतान के सफलता की प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं और उनके कार्य भी बनेंगे। साथ ही अपने गुस्से पर आपको आज नियंत्रण रखना चाहिए, खास करके पड़ोसियों से, मित्रों से और सगे संबंधियों से मधुर संबंध बनाने की कोशिश करें। उनसे लड़ाई झगड़े के योग बन रहे हैं तो उत्तम यही रहेगा कि आप अपने आप पर ही नियंत्रण रखें, किसी से लड़ाई झगड़ा तो बिल्कुल भी ना करें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में आज आपको हानि हो सकती है। व्यर्थ के और फिजूल के खर्चों से आपको बचना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन खर्चीला रह सकता है। तो अभी तो आपकी कमाई भी नहीं है, तो आपको अपने खर्च पे तो बिल्कुल नियंत्रण रखना ही चाहिए। अपने पढ़ाई पर ध्यान दें, सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए मध्यम रहने वाला है। आज के दिन किसी प्रकार की मानसिक परेशानी, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है आपको, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें।
प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सामान्य से कम रहने वाला है। जीवन साथी से वाद विवाद हो सकते हैं, तो आपको आज आपसी सामंजस्य बनाकर रखना होगा। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर रहेगा एक। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है। आज आपकी कई प्रकार की इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। अपने से बड़े माता-पिता या बड़े भाई बहनों की कृपा आपको प्राप्त होगी। मान सम्मान भी मिलेगा। प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। ऑफिस में, सगे संबंधियों में और मित्रों में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आज का दिन आपके लिए कुल मिलाकर शुभ रहने वाला है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो वृष राशि के जातकों के लिए आज अचानक से धन लाभ के योग बन रहे हैं। मकान और घर बनने के योग भी बन रहे हैं। व्यापारियों के लिए आज के दिन काफी लाभदायक भी रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। अगर आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें सफलता मिलेगी आपको। लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। विद्यार्थी अध्ययन में अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य के दृष्टि से आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। आज आपका मन और शरीर दोनों स्वस्थ रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। रिश्तों में नई शुरुआत हो सकती है। आज के दिन दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग महरून रंग, लकी नंबर नौ रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन खर्चीला रह सकता है। धार्मिक कार्यों पर और मांगलिक कार्यों पर आपके खर्चे हो सकते हैं। आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है। प्रसन्नता में वृद्धि होगी, दिन भर खुश रहेंगे। आत्मसम्मान से भी आपका दिन आज भरा हुआ रहेगा। हर जगह आपको मान सम्मान मिलेगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार करने वाले जातक आज थोड़ा संभल कर रहें। अनावश्यक खर्च आपके हो सकते हैं, जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर पड़ेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मां सरस्वती का स्मरण करें, मेहनत करें, सफलता आपको जरूर मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें अगर तो स्वास्थ्य आपका मध्यम रहने वाला है। गैस से संबंधित समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें।
प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है, विवाह के लिए प्रस्ताव आ सकते हैं, नए संबंधों की शुरुआत भी हो सकती है। आज के नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगी। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर 5 रहेगा। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव रहने वाला है। आज के दिन आप अपने पराक्रम के बल पर और मेहनत के बल पर अपनी आय में बढ़ोतरी कर पाएंगे। यात्रा के भी योग आपके लिए बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। जहां भी जाएंगे आपके कार्य बनेंगे। व्यापार के लिए या जीवन जीने के लिए आपको आज नए सहयोगी मिल सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापारियों के लिए आज के दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे संयोग बन रहे हैं। अगर आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों को आज निंद्रा ज़्यादा आ सकती है, तो अपनी निंद्रा पर नियंत्रण रखें और अपना ध्यान अपने पढ़ाई पर ही लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। आज नए संबंधों की शुरुआत हो सकती है। आज के दिन अगर दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर 8 रहेगा। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा 12वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। तरह तरह के स्वादिष्ट भोजन और मिठाइयां खाने के योग बन रहे हैं। परिवार में तथा रिश्तेदारों में आपसी सामंजस्य बना रहेगा। व्यापार और धन की बात करें बचत में वृद्धि होगी, व्यापार में लाभ होगा। बैंक बैलेंस और बचत आपकी आज बढ़ती हुई नजर आ रही है। आज आपके लिए वस्त्र, आभूषण और रत्न खरीदने के योग बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको ज्यादा मेहनत भी करना पड़ सकता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है। किसी प्रकार की चिंता रह सकती है, साथ ही अनिद्रा का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। जीवन साथी के साथ दिन भर में कुछ अनबन होने की संभावना बन रही है, तो आपसी सामंजस्य बना के रखें। आज के दिन अगर ऑरेंज यानी कि संतरा खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग, लकी नंबर रहने वाला है 9।
बात करें कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कन्या राशि वालों के कैरियर के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आज आपको परिवारजनों का पूरा साथ मिलेगा, खास करके छोटे भाई बहनों से। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग, जो भी साथ में काम करते हैं, ऐसे लोगों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। आज के दिन आपके लिए यात्रा के योग बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। पिता का भरपूर सहयोग भी मिल सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो कन्या राशि के जो तक भौतिक सुख सुविधाओं की चीजें बेचते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई भी सामान, मोबाइल फोन, फ्रिज, कपड़े इत्यादि, उनके लिए आज के दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। उनके व्यापार में वृद्धि होगी। कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे जरूर मांगे, वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, उसका पूरा फल आपको जरूर मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य के दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और आप स्वस्थ रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय व्यतीत करें, संबंध इससे आपके और भी ज्यादा मधुर होंगे। आज के दिन बादाम खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर, लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे अब तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप तुला राशि वालों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, हर जगह आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। भविष्य के लिए आपको इस सकारात्मक योजना आज बना सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाले दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। व्यापार और धन की बात करें, सभी प्रकार के भौतिक सुख सुविधाएं आपको मिलेंगी, जैसे मकान, भूमि, वाहन। माता के सुख में वृद्धि होगी। जो भी कार्य आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं उसमें आपकी रुचि बनी रहेगी, जिसके फलस्वरूप उस कार्य में आपको सफलता भी मिलेगी। आर्थिक दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। व्यापार में लाभ होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। अपने लक्ष्य को साधने के लिए विशेष रणनीति बनाएं, इससे आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन आपकी मानसिक शांति आज अस्थिर रह सकती है, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से आपसी सामंजस्य बना के रखें। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number रहेगा छह। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप वृश्चिक राशि वालों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आध्यात्मिक सुख मिलेगा आपको। पूजा पाठ में और धार्मिक कार्यों में आपका मन लगा रहेगा। भगवान की कृपा पर बनेगी। सरकारी ऑफिस से संबंधित कार्य आपके आज सफल रहने वाले हैं। व्यापार और धन की बात करें तो धन प्राप्ति के नए अवसर आपको मिल सकते हैं। व्यापार में भी लाभ होगा। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। जो भी साथ में काम कर रहे हैं ऐसे लोगों का सहयोग प्राप्त होगा।
विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। मां सरस्वती की कृपा आप पर बनी रहेगी। स्वास्थ्य की बात करें अगर तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन गैस से संबंधित समस्या रह सकती है आपको, तो बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन ठीक ठाक कहा जा सकता है। जीवन साथी के मन में विश्वास बढ़ाने की कोशिश करें, इससे आपके संबंध सुदृढ़ होंगे। आज के दिन सेब अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फेस कलर, लकी नंबर रहने वाला तीन। बात करेंगे अब धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप धनु राशि के जातकों के व्यक्तित्व में निखार आ सकता है। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी हो सकती है। आज के दिन अपने व्यक्तित्व पर विशेष तौर पर ध्यान दें। आज के दिन अपने गुस्से पर भी नियंत्रण रखें। किसी से वाद विवाद में तो बिल्कुल भी ना पड़ें। पड़ोसियों तथा छोटे भाई बहनों से संबंध मधुर रखने का प्रयास करें। घर से जब भी बाहर निकलें तो अपने वाहन को नियंत्रण में चलाएं, धीरे चलाएं। आज लड़ाई झगड़े के साथ साथ दुर्घटना के भी योग बन रहे हैं, तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा। आज के दिन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अंत में बताए गए शुभ खाद्य को खाकर ही निकलें, ताकि घर से बाहर आपको किसी प्रकार के दुर्घटना या लड़ाई झगड़े का सामना बिल्कुल भी ना करना पड़े। व्यापार और धन की बात करें तो आय की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। अपने व्यापार पर ध्यान दें और फिजूल खर्चों से बिल्कुल बचें। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाएं। आज आपका मन अपेक्षाकृत चंचल रह सकता है। पढ़ाई में मन नहीं लगेगा तो अपने मन को पढ़ाई में लगावें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां आ सकती है। मानसिक तनाव रह सकता है, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से सामंजस्य बना के रखें। जीवन साथी से मनमुटाव होने की संभावना बन रही है, तो आपको ही अच्छे संबंध बना के रखने का प्रयास करना चाहिए। आज के दिन दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर रहेगा चार। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन प्रसन्नता से भरा हुआ रहने वाला है। आज दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति आपको हो सकती है। परिवारजनों और सगे संबंधियों में आपस में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा। ऑफिस में सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा तथा सरकारी कार्यों से आपको लाभ मिलेगा। आज किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात हो सकती है। व्यापार और धन की बात करें तो आज पार्टनरशिप के माध्यम से व्यापार में लाभ आपको हो सकता है। ससुराल के पक्ष से भी कुछ धन की प्राप्ति हो सकती है। भूमि, प्रॉपर्टी और मकान के सुख में वृद्धि होगी। आपके व्यक्तिगत सुख में भी वृद्धि होगी। आपकी आय में बढ़ोतरी होगी और बचत भी आपके आज बढ़ती हुई नजर आ रही है।
विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। मेहनत करें, उसका पूरा फल आपको जरूर मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य के लिए आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, तले भुने और मसालेदार खानों से दूर रहें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। जीवन साथी से आपके काम बन सकते हैं। प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन जौ या जौ से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग, लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन संतान की तरफ से थोड़ी चिंता रह सकती है। अपने संतान का ध्यान रखें। आपके अधीनस्थ कर्मचारी और नौकरों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है। हिम्मत और पराक्रम आपका बना हुआ रहेगा। व्यापार और धन की बात करें तो आज का दिन काफी उन्नतिदायक आपके लिए रहने वाला है। आपकी उन्नति हो सकती है। आय के नए स्रोत बनेंगे। व्यापार में भी लाभ होगा। पैतृक संपत्ति का लाभ आपको मिल सकता है। डूबा हुआ फंसा हुआ कोई धन भी प्राप्त हो सकता है। छोटे भाई बहनों का सहयोग और लाभ आपको मिलेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों की एकाग्रता में कमी आ सकती है। कैरियर में संघर्ष के योग बन रहे हैं, लेकिन संघर्ष के पश्चात सफलता मिलने के योग भी बन रहे हैं। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य के दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। फिर भी मौसमी बीमारियों से आपको सचेत रहना चाहिए। आज के दिन प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से हल्की फुल्की नोकझोंक हो सकती है, लेकिन बाद में सब कुछ सामान्य भी हो जाएगा। आज के दिन चुकंदर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग, लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मीन राशि वालों के लिए आज का दिन आध्यात्मिक दृष्टि से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। भगवान की पूजा पाठ में आपको सफलता मिलेगी। भगवान का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। अपने से बड़े और गुरुजनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। कहीं तीर्थ यात्रा पर जाने के योग भी बनेंगे। अच्छे समाचार की प्राप्ति होगी। अगर कहीं मेहमान बनकर जाते हैं तो आपका स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया जाएगा। मेहमान नवाजी का पूरा आनंद आप उठा पाएंगे। मित्रों तथा बड़े भाई बहनों के सहयोग से कैरियर में सफलता मिल सकती है। माता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। व्यापार और धन की बात करें तो भाग्य में वृद्धि होगी, आय के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापार में भी लाभ होगा, बड़े भाई बहनों का सहयोग भी प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। सफलता प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करेंगे उन्हें आज सफलता मिल सकती है।
स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। अपने जीवन साथी का ध्यान रखें, उन्हें आने वाले दिनों की योजनाएं जरूर बताएं, इससे आपके संबंध सुदृढ़ होंगे। आज के दिन बादाम खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number 2 रहने वाला है। तो मित्रों ये तो था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें dharmashiksha के साथ और देखते रहिए dharmashiksha. जय माता दी।